Hey everyone, welcome back to my channel. आज की क्लास में हम सीखेंगे English to Hindi translation एक स्टोरी के थ्रू, जो कि स्टोरी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एंड इंटरेस्टिंग है। अगर आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करते और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो टाइटल है हमारा a fox and a crane. Once a fox and a crane became friends. Once means होता है एक बार, ए मीन्स होता है एक, Fox मीन्स होता है लोमड़ी, एंड मीन्स होता है और, crane, crane मीन्स होता है सारस, जैसे कि आप बगुला भी बोल सकते हैं। बिकम, बिकम मीन्स होता है बनना, बिकम की सेकेंड फॉर्म होती है बिकेम, यानी कि बन गए। फ्रेंड्स मीन्स होता है दोस्त। एक बार एक लोमड़ी और एक सारस दोस्त बन गए। Once a fox and a crane became friends. So the fox invited the crane to dinner. So means होता है तो, Fox मीन्स लोमड़ी, इनवाइट मीन्स होता है आमंत्रित करना, crane मीन्स क्या, सारस, डिनर मीन्स खाना। तो लोमड़ी ने आमंत्रित किया, किसको किया खाने पे, सारस को किया, यानी कि बगुले को किया। The crane accepted the invitation and reach the fox place at sunset. Accept means होता है स्वीकार करना, इनविटेशन यानी कि निमंत्रण, रीच यानी कि पहुंच गया, रीच की सेकेंड फॉर्म होती है रीच्ड, Fox मीन्स से होता है लोमड़ी, सनसेट, सनसेट मीन्स होता है सूर्यास्त, एंड प्लेस मीन्स होता है स्थान। तो सारस ने निमंत्रण स्वीकार कर लिया और सूर्यास्त के समय लोमड़ी के यहाँ पहुँच गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा the fox had prepare soup for his mate. Fox means होता है लोमड़ी, हैड मीन्स यानी कि था, प्रिपेयर यानी कि तैयार किया, प्रिपेयर, प्रिपेयर की सेकेंड फॉर्म होती है प्रिपेयर, सूप, सूप मीन्स होता है सूप, फॉर मीन्स होता है के लिए, मेट, मेट मीन्स क्या होता है मित्र, यानी कि साथी भी आप बोल सकते हैं। जैसे कि लोमड़ी ने अपने साथी के लिए सूप तैयार किया था। The fox had prepared soup for his mate. But as we all know that foxes are cunning by nature. But means होता है लेकिन, एज वी ऑल यानी कि हम सभी, जैसे कि हम सभी, नो, नो मीन्स जानते हैं, that means होता है यहाँ पे की के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये that means वह भी होता है। Fox मीन्स यानी लोमड़ी, कनिंग मीन्स होता है चालाक, नेचर मीन्स क्या होता है स्वभाव। लेकिन जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लोमड़ी अपने स्वभाव से काफ़ी ज़्यादा चालाक होती है। But as we all know that foxes are cunning by nature. He serve the soup in flat dishes. Serve means होता है परोसा, फ्लैट यानी कि सपाट, डिशेस यानी कि बर्तन। उसने सूप को सपाट बर्तन में परोसा। किसने? लोमड़ी ने। He served the soup in flat dishes. So he himself lapped the crane's share with his tongue, enjoying its relish a lot. He means होता वह, जैसे कि आप उसने के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हिमसेल्फ यानी कि खुद, लैप्ड यानी कि चाटा, crane में यानी कि बगुले, जे सारस आप जो भी बोल सकते हैं, टंग यानी जीभ, इंजॉय यानी कि मज़ा करना, रिलिश यानी कि होता है स्वाद, अलॉट यानी कि खूब सारा।
तो उसने खुद बगुले के हिस्से को जीभ से चाटा और उसका स्वाद खूब चखा। But the crane could not enjoy it at all with his long beak and had to get back home hungry. But means होता है लेकिन, crane यानी कि बगुले, सारस, could not यानी कि नहीं सका, एंजॉय यानी कि मज़ा, विद यानी साथ, हिज यानी अपनी, लॉन्ग मीन्स यानी कि लंबा, बीक यानी होती है चोच, गेट बैक यानी कि लौटना पड़ा, होम यानी घर, हंग्री यानी कि भूखा। लेकिन बगुले को अपनी लंबी चोंच से बिल्कुल मज़ा नहीं आया और उसे भूखा ही घर लौटना पड़ा। But the crane could not enjoy it at all with his long beak and had to get back home hungry. The shrewd fox felt extremely amused. Shrewd यानी चतुर, Fox यानी लोमड़ी, एक्सट्रीमली यानी बहुत, अम्यूज्ड यानी खुश। चतुर लोमड़ी को बहुत मज़ा आया। The shrewd fox felt extremely amused. After few days, कुछ दिनों बाद। आफ्टर मीन्स होता है बाद, फ्यू मीन्स होता है कुछ, डे मीन्स होता है दिन। The crane invited the fox to dine in with him. Crane यानी बगुले, इनवाइट यानी आमंत्रित किया, इनवाइटेड इनवाइट की सेकेंड फॉर्म है। Fox यानी लोमड़ी, डाइन यानी भोजन, विद यानी साथ। बगुले ने लोमड़ी को अपने साथ भोजन करने के लिए आमंत्रित किया। The crane invited the fox to dine in with him. The fox reached his place well in time. Fox यानी लोमड़ी, रीच्ड यानी पहुंच गया, हिज यानी अपने, प्लेस यानी स्थान, वेल यानी कि वेल इन टाइम यानी कि ठीक समय। लोमड़ी ठीक समय पर अपने स्थान पहुंच गई। The fox reached his place well in time. The crane gave him a warm welcome and served the soup in a jug with a long and narrow neck. Crane यानी सारस, हिम यानी उसका, वार्म, वार्म यानी कि गर्म जोशी से, वेलकम यानी स्वागत, सर्व यानी परोसा, सूप यानी सूप, जग मीन्स यानी जग, लॉन्ग यानी कि लंबा, नैरो मीन्स होता है संकरी, नेक मीन्स होता है गर्दन। सारस ने उसका गर्मजोशी से स्वागत किया और एक लंबी संकरी गर्दन वाले जग में सूप परोसा। The crane gave him a warm welcome and served the soup in a jug with a long and narrow neck. So the crane enjoyed the soup with great relish, using his long beak. Crane, crane means होता है सारस, इंजॉयड यानी कि आनंद लिया, सूप मीन्स होता है सूप, विद यानी होता है साथ, रिलिश यानी होता है स्वाद, यूजिंग यानी कि उपयोग, लॉन्ग मीन्स होता है लंबी, बीक यानी होता है चोच। सारस ने अपनी लंबी चोच का उपयोग करके बड़े चाव से सूप का आनंद लिया। So the crane enjoyed the soup with great relish using his long beak.
The fox's mouth couldn't reach the soup through the narrow neck of the jug. Fox यानी लोमड़ी, माउथ यानी मुंह, could not यानी कि नहीं पाता, रीच रीच यानी होता है पहुंच, could not reach यानी कि नहीं पहुंच पाता। सूप यानी सूप, थ्रू मीन्स क्या कि होते हुए, नैरो मीन्स होता है संकरी, नेक मीन्स होता है गर्दन। सुराही की संकरी गर्दन से होते हुए लोमड़ी का मुंह सूप तक नहीं पहुंच पाता। The fox's mouth couldn't reach the soup through the narrow neck of the jug. He had to return home hungry. He he means होता है वह के लिए भी आप इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं एंड उन्हें के लिए भी आप ही का इस्तेमाल कर सकते हैं। रिटर्न यानी लौटना पड़ा, होम यानी घर, हंग्री मीन्स भूखा। उन्हें भूखा ही घर लौटना पड़ा। किसको? लोमड़ी। He had to return home hungry. Now he realized that he had been repaid for his behaviour with the crane. Now means होता है अब, रियलाइज यानी कि एहसास, that means कि रिपेड यानी चुका दिया, बिहेवियर यानी कि बर्ताव, विद यानी साथ, क्रेन यानी सारस। उसे एहसास हुआ कि सारस के साथ, किसको एहसास हुआ? लोमड़ी को, उसके बर्ताव का बदला चुका दिया गया है। तो ये थी आज की स्टोरी। अब आप बताइए कि आपको स्टोरी कैसी लगी। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो, आपके लिए यूजफुल हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा एंड आपको किसी भी टॉपिक के रिलेटेड वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज की वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।